नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल All Exam Guide Group पर दोस्तों लेटेस्ट एक्जाम पर्टन को फॉलू करते हुए साइन्स के कैसे कॉशन्स आ रहे हैं एक्जाम में आज इस वीडियो में हम वो कवर करने वाले हैं आपने साइन्स पढ़के रखी है हम आपसे MSQ कॉशन्स पूछेंगे तीस प्रशनों में से 50% स्कोर गेन करना है चेक करिए क्या ये रेंडम कॉशन्स आप कम्प्रीट कर पाते हैं वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करिएगा बेल आइकन आउन करके नेक्ट वीडियो आपको मिल सके इसके लिए औल वाला नुडिफिकेशन आउन कर लिएगा तो चले शुरू करते हैं वीडियो साइन्स के most important question सबसे पहला प्रशन है यह रहा स्क्रीन पर मस्तिस्क की सुरक्षा के लिए मस्तिस्क के उपरी तीन परत कौन सी है तो right answer क्या हो जाएगा इस प्रशन के लिए मस्तिस्क की सुरक्षा के लिए मस्तिस्क के उपर जो तीन परत होती है जाहिसी बात है option के according और प्रोग तो सभी आंसर आ जाएगा Durameter, Arachnoid और Pyrameter ये सभी मस्तिस्क की उपर की तीन परत हैं जो मस्तिस्क की सुरक्षा के लिए होती है Next question देखते हैं क्या पुशा गया है मानव शेरीर में किसकी अधिकता से हर्दे घात हो जाता है तो राइट आंसर हो जाएगा कॉलेश ट्रॉल की अधिकता से मानव शेरीर में हर्दे घात हो जाता है राइट आंसर है Next question देखते हैं अगला प्रशन मानव मस्तिस्क का कौन सा भाग संगेबच समवेगनात्मत क्रियाओं को नियंतृत करता है तो मानव मस्तिस्क का समवेगनात्मक क्रियाओं को नियंतृत करने वाला जो भाग है उसका नाम है हाइपो थेलमस ऑप्शन अमबर सी इस प्रशन के लिए सही उत्तर हो जाएगा Next question देखते हैं प्रशन है अस्ती मज्जा में रुधिर कडिकाओं का निर्माण क्या कहलाता है राइट आंसर क्या हो जाएगा तो अस्ती मज्जा बोन मेरों में लाल रट कडिकाओं बनती है तो आपको पता ही होगा अब अस्ती मज्जा में जो रुधिर कडिकाओं का निर्माण होता है उस चीज को क्या कहते है तो उसको हेमेटो पाइसीज कहा जाता है राइट आंसर हो जाएगा हेमेटो पाइसीज ऑप्शन नमबर A इस प्रशन इंगले से उत्तर हो जाएगा नेक्श वोट करने पर आने वाली स्याही किस रसायन की बनती है जब आप वोट डालने जाते हैं तो आपके हाथ पर निशान लगाया जाता है स्याही से वो स्याही किस की बनी होती है राइट आंसर क्या हो जाएगा तो वो स्याही सिल्वर नाइट्रेट की बनी होती है आप्शन नमबर सिल्वर नाइट्रेट सही उत्तर है नेक्ट कॉशन देखते हैं अगला प्रशन निम्न मैंसे मिश्रित पत्तियों वाला पादप कौन सा है इनमें मिश्रित पत्तियों वाला पादप कौन सा है राइट आंसर क्या हो जाएगा तो नारियल जो है मिश्रित पत्तियों वाला पादप है राइट आंसर हो जाएगा इ इस प्रशन के लिए सही उत्तर हो जाएगा नारियल नेक्स कॉशन देखते हैं निम्न मैंसे कौन केवल पोशिता कोशिका के भीतर प्रजनन करता है या पोशित कोशिका के भीतर प्रजनन करता है वो कौन है राइट आंसर क्या हो जाएगा तो पोशित कोशिका के भीतर प्रजन करता है वो इन में से विशाणू है option number विशाणू इस प्रशन के लिए सही उत्तर हो जाएगा next question देखते हैं अगला प्रशन क्रत्रिम वर्षा कराने के लिए किस तत्व का प्रियोग करते हैं next question देखते हैं सौर उर्जा को विद्धूत उर्जा में बदलने वाले यंद्र को क्या कहा जाता है right answer क्या हो जाएगा तो सौर उर्जा को विद्धूत उर्जा में बदलने वाले यंद्र को photo voltage sale कहते हैं option number एस प्रशन के लिए सही उत्तर हो जाएगा पराग कणों के अध्यन को क्या कहा जाता है राइट आंसर क्या हो जाएगा पराग कणों के अध्यन को क्या कहते है तो पैलिनो लॉजी इस प्रशन के लिए सही उत्र हो जाएगा पराग कणों के अध्यन को पैलिनो लॉजी कहा जाता है किस वैग्यानिक ने बैटरी की खोच की थी, क्या उत्तर है इस प्रशन के लिए, किस वैग्यानिक ने बैटरी की खोच की थी, राइट आंसर क्या है इस प्रशन के लिए, तो वैटरी की खोच बोल्टा ने की थी, option number बोल्टा इस प्रशन का सही उत्तर है वो barium के chloride लवन के कारण दिखाई देता है option number B expression के लिए सही उत्तर हो जाएगा next question देखते हैं एक वस्तू पर लगाएगए गुरुत्वा करशन बल को क्या कहा जाता है right answer क्या हो जाएगा तो एक वस्तू पर लगाएगए गुरुत्वा करशन बल को वजन कहा जाएगा option number B expression के लिए सही उत्तर है next question देखते है निम्न मैंसे बहु कोश्य जीव किसके द्वारा वर्दी करता है right answer क्या हो जाएगा बहु कोश्य जीव जो होता है वो किसके द्वारा वर्दी करता है तो बहु कोश्य जीव कोश्य का विभाजन के द्वारा वर्दी करता है option number D expression के लिए सही उत्तर है next question देखते है मानव शरीर की वास्तुविक मास्टर गरंती किसे कहते है right answer क्या हो जाएगा मास्टर गरंती प्यूश गरंती को कहते है वास्तुविक मास्टर गरंती कौन कहलाती है ये एक नया question है exam में पूछा गया है इसको याद कर लिजिए ये hypothalamus है right answer हो जाएगा option number वास्तुविक मास्टर गरंती hypothalamus कहलाती है next question देखते है सहचर कोशिकाएं निम्न मैंसे किस में होती है क्या उत्तर हो जाएगा सहचर कोशिकाएं जो है किन में होती है तो angio sperm में option number C इस प्रशन के लिए से यत्तर हो जाएगा सहचर कोशिकाएं angio sperm में होती है next question देखते हैं अगला प्रशन कोशिका के केंदरक में निम्न मैंसे कौन सा द्रव्य होता है तो right answer हो जाएगा कोशिका के केंदरक में नियूक्लियोप्लाज्म होता है right answer हो जाएगा option number nucleoplasm होता है next question देखते हैं आवर्तसारणी के नियूंतम प्रतिक्रिया शील तत्व कौन से हैं? आवर्तसारणी के नियूंतम प्रतिक्रिया शील तत्व कौन से हैं? तो आवर्तसारणी में जो नियूंतम प्रतिक्रिया शील तत्व हैं हैं उत्करष्ट गैसे option number C next question देखते हैं पुर्ण आंत्रिक परावरतन कब होता है जब प्रकास कहां से कहां जाता है तो पुर्णा आंत्रिक परावरतन जब होता है जब प्रकास हीरे से कांच में जाता है right answer हो जाएगा option number A next question देखते हैं DNA अंगली छाप का प्रियोग किस की पहचान के लिए करते हैं то DNA अंगली छाप का प्रियोग जो है ये option number D इस प्रशन के लिए सही उत्र हो जाएगा माता पिता की पैचान बलातकारी की पैचान चोर की पैचान उप्रोग सभी इस प्रशन के लिए सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रशन दूद को दही के रूप में खटा करना इसका एक उधारण है किसका उधारण है दूद को दही के रूप में खटा करना तो ये किंडवन का उधारण है option number C इस प्रशन के लिए सही उत्तर हो जाएगा निम्न मैंसे किसे कोशिका का सक्ती ग्रह पावर हाउस कहते हैं तो कोशिका का पावर हाउस सुत्रकणी का माइटो कॉंड्रिया को कहा जाता है option number B expression के लिए सही उत्तर है next question देखते हैं किस vitamin की कमी से cerebral रक्त स्त्राव होता है right answer तो किस vitamin की कमी से रक्त स्त्राव होता है ये समझ लिए शरीर में तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा vitamin K expression के लिए vitamin A मतलब vitamin K option number A यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा next question पौधों के किस भाग से coffee प्राप्त होती है क्या उत्तर हो जाएगा तो पौधों का भाग वो है जड option number coffee जड़ों से प्राप्त होती है right answer हो जाएगा next question सबसे कम तरंग देर्धवाला प्रकास इनमें से कौन सा है right answer क्या हो जाएगा सबसे कम तरंग देर्धवाला प्रकास बैगनी प्रकास है option number D यहाँ सही उत्तर है next question काँच प्रबलेट प्लाश्टिक बनाने के लिए किस प्रकार के काँच का प्रियोग करते है तो काँच प्रबलेट प्लाश्टिक बनाने के लिए रेशा काँच का प्रियोग करते है option number B यहाँ सही उत्तर है किसी ततो का परमाणू क्रमांग 17 है द्रविमान संक्या 36 है पर मानू में न्यूट्रोन की संक्या कितनी होगी तो आप माइनस कर दीजे आपका 19 आंसर आ जाएगा option number A इस प्रशन के लिए सही उत्तर हो जाएगा निम्न मैंसे हाइड्रोफाइट्स में किसकी कमी होती है तो हाइड्रोफाइट्स जो होते हैं जो जलिये पौधे होते हैं उनमें जो है रंधर की कमी होती है option number C इस प्रशन के लिए सही उत्तर हो जाएगा निम्न मैंसे कौन सी रक्त की oxygen निम्न मैंसे कौन सी gas रक्त की oxygen ले जाने की शमता को कम कर देती है हीमोगलोबिन के साथ सही हो करती है राइट आंसर हो जाएगा निम्न मैंसे गामा किरने किसकी वजह से बन सकती है गामा किरने किसकी वजह से शरीर में बन सकती है तो राइट आंसर हो जाएगा किसकी वजह बन सकती है तो गामा किरनों का ज़्यादा शरीर का टच होना जीन उत्परिवरतन का कारण हो सकता है option number जीन उत्परिवरतन का कारण बन सकती है गामा किरने तो ये थे 30 questions science के क्या score रहा comment box में ज़रूर share करें channel पर नए है तो channel subscribe कर ले क्योंकि इसके बाद जीके की questions अपलोड कर रहा हूँ तो वो भी वीडियो देखेगा आप अपने दोस्तों को share करें channel से ज़्यादा ज़्यादा दोस्तों को जोड़ें initial classes हैं तो आप सभी per day वीडियो प्राप्ट कर सकते हैं subscribe करके bell icon on ज़रूर कर लीजेगा अच्छा लगाओ वीडियो तो लाइक करेगा बहुत बहुत धनेवाद आपका दिन शुब हो